अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे Centripetal Force। इसका नाम तो आपने पहले भी सुना है नाइन्थ क्लास में, तो हम यहाँ इसका फार्मूला ड्राइव करेंगे। वहाँ आपने ड्राइव नहीं किया था, आपने डायरेक्ट पढ़ा था। तो सबसे पहले तो Centripetal Force होती क्या है, देखिए सेंट्रीपिटल, इसका मतलब है सेंट्रल सीकिंग फोर्स या सेंट्रल कीपिंग फोर्स। ये इंग्लिश का वर्ड नहीं है जो सेंट्रीपिटल लिखा हुआ है, ये ग्रीक लेटर्स हैं, लैटिन वर्ड्स हैं। <clears throat> तो सेंट्रल सीकिंग का ये मतलब है कि सर्कल के सेंटर की तरफ जो एक्ट करती है उसे हम Centripetal Force का नाम देते हैं। और ये इफेक्ट होता है किसी न किसी फोर्स का, जो Centripetal Force होती है, उसके रिजल्ट में जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होता है उसे हम सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कहते हैं। तो सर्कल पाथ में मूव करने के लिए ये फोर्स रिक्वायर्ड होती है, क्योंकि सर्कल पाथ में जो बॉडी मूव करती है एवरी पॉइंट पे वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज होती है एवरी इंस्टेंट पे। तो वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज करने के लिए फोर्स जो है ना वो must act on the body. तो इसलिए, अ, ये नॉर्मल स्ट्रेट पाथ को कर्व पाथ में कन्वर्ट करने के लिए हम इसे यूज़ करते हैं। The force needed to bend the normal straight path of the particle into a circular path is called centripetal force. और जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगा, the acceleration produce by the centripetal force is called centripetal acceleration. ये भी सर्कल के सेंटर की तरफ ही होगा। एग्जाम्पल्स हैं एवरीडे लाइफ से कि इलेक्ट्रॉन जो फिक्स ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है अराउंड द न्यूक्लियस, तो उसको Centripetal Force कौन प्रोवाइड करता है? जो इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के दरमियान, अ, जो इलेक्ट्रिक फोर्स होती है वो प्रोवाइड करती है। इस तरह सैटेलाइट रिवॉल्व करती है अराउंड द अर्थ, तो सैटेलाइट को centripetal force gravitational force of earth जो है वो प्रोवाइड करती है। इस तरह कोई ना कोई, अ, यानी सोर्स होता है या कोई फोर्स होती है जो Centripetal Force जनरेट करती है, यानी किसी न किसी फोर्स का इफेक्ट आता है। तो अब यहाँ देखें वेलोसिटी की डायरेक्शन हर पॉइंट पे मैंने बोला चेंज होगी जब बॉडी सर्कल पाथ में मूव करेगी। ये हमारे पास एग्जांपल, हमने फार्मूला ड्राइव करना है उसके लिए। सपोज करें हमारे पास एक बॉडी जो सर्कल पाथ में मूव कर रही है, किसी भी टाइम टी के ऊपर वो पॉइंट ए पे थी और हमने टाइम टी उसको अलाउ किया मूव करने के लिए, डेल्टा टी अलाउ किया, वो ए से बी तक चली गई, उसने आर्क लेंथ कवर, कवर की ए से बी तक। ए पॉइंट पे जो उसकी वेलोसिटी थी अलॉन्ग टेंजेंट, टेंजेंट वेलोसिटी हमेशा टेंजेंट के अलॉन्ग रहती है वी वन, और बी पॉइंट पे जाने के बाद जो वेलोसिटी हो गई वो वी टू। अब मैग्नीट्यूड तो चेंज नहीं होगी, मैग्नीट्यूड सेम रहती है, अ, यानी कि वी वन और वी टू आपस में मैग्नीट्यूड के लिहाज से इक्वल है, लेकिन डायरेक्शन क्योंकि चेंज हो गई तो वेलोसिटी चेंज हो गई। इसी डायरेक्शन चेंज होने की वजह से क्या प्रोड्यूस हो जाएगा, एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो जाएगा, और वो एक्सेलरेशन हमने फाइंड करना है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। उसके बाद सेकंड लॉ की मदद से हम Centripetal Force भी फाइंड आउट कर लेंगे। तो अब यहाँ पर हमें जो है ना वो एक्सेलरेशन फाइंड करने के लिए ये जो चेंज इन वेलोसिटी है वो चाहिए। चेंज इन वेलोसिटी कैसे आएगा कि आप वी वन और वी टू को कंबाइन करें, फिर इनका डेल्टा we जो आएगा यानी चेंज इन वेलोसिटी वो मेजर कर लें। उसके लिए क्या ज़रूरी है कि आप एक ये जो वी वन और वी टू को सेपरेटली ड्रा करें, वी वन के पैरेलल बिल्कुल एक वेक्टर ड्रा करें जिसे आप नाम दे दें, अ, पी क्यू का, आपकी बुक में जो दिया हुआ है वही दे रहा हूँ मैं, ये वी वन, और फिर पी आर एक ड्रा करें जो कि वी टू के पैरेलल हो, इस तरह, ये we to हो जाएगा जिसका नाम हम पी आर रख देंगे। फिर ये जो क्यू से लेके आर तक लाइन आप ड्रा करेंगे उसे हम डेल्टा we कह देंगे। और ये डेल्टा we हमने फाइंड आउट करना है, क्योंकि एक्सेलरेशन का जो फार्मूला होता है वो होता है delta V over delta T. अब इसमें देखें हम डेल्टा we की वैल्यू और डेल्टा टी की वैल्यू पुट करेंगे तो हमें एट the end result मिल जाएगा। अब इसमें सबसे पहली बात ये कि हम टाइम जो है उसको डिफाइन करते हैं, time taken by particle. Particle जो टाइम लेगा वो हम यहाँ पर मेंशन करेंगे इस फार्मूले से, S is equal to V T जो हमारे पास होता है। अगर हम टी निकालें तो देखें एस ओवर we आ जाएगा, तो हम टी निकाल रहे हैं तो डेल्टा टी लिखेंगे और एस बाय we. तो ये सिंपली जो है ना वो टाइम, और ये आप यहाँ पुट कर दें ए के फार्मूले में। तो ए जो है वो क्या बन जाएगा, देखें delta V over S over V, तो ए जो है वो ऊपर जाके वी के साथ डेल्टा we के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, we into delta we और ओवर एस आ जाएगा। ठीक है जी, तो ये आ, ये क्वेश्चन नंबर वन थी, ये टू, खैर क्वेश्चन के नाम आप खुद दे लीजिएगा, तो मैं सिंपली सॉल्व करता रहूँ। उसके बाद नेक्स्ट देखें, अब हमें यहाँ पर डेल्टा we की वैल्यू चाहिए, चेंज इन वेलोसिटी। तो अब वो हमने ये जो अलहदा से ट्रायंगल ड्रा की है पी क्यू आर, उससे हम डेल्टा we जो है ना वो फाइंड आउट करेंगे। तो इसमें सबसे पहले आप यहाँ मैथमेटिक्स का थ्योरम यूज़ करेंगे, इक्विलेटरल ट्रायंगल। देखें यहाँ पर जो वेलोसिटी की मैग्नीट्यूड थी we one we to, ये आपस में क्या थी, इक्वल थी। तो यहाँ पर देखें दो साइडें क्या होगी ट्रायंगल की, इक्वल हो गई। दूसरा ये देखें ओ ए ओ बी, ये भी क्या है, ये रेडियस है दोनों, ये भी तो इक्वल होंगे। तो दोनों ट्रायंगल में ये कॉमन बात है कि उसकी दो दो साइडें इक्वल हैं। यहाँ जो ट्रायंगल ओ ए बी है वो देखें उसमें O A O B side same है। यहाँ पर जो पी क्यू जो we one है उसकी मैग्नीट्यूड और पी आर जिसकी मैग्नीट्यूड we to आपस में इक्वल है। तो दोनों ट्रायंगल में दो दो साइडें इक्वल हैं और उनके दरमियान बनने वाला एंगल भी सेम होगा। तो थर्ड साइड जो है इसकी वो डेल्टा we है जो कि क्यू आर है, उसकी थर्ड साइड ए से बी जिसे हम एस कह रहे हैं। तो अब हम उसका कंपैरिजन करेंगे। तो सबसे पहले तो देखें कंपैरिजन जो है वो आ, करने से पहले वो बात मेंशन कर दी मैंने। तो ट्रायंगल जो होगी ओ ए बी और दूसरी ट्रायंगल जो होगी P Q R, are similar, वो सिमिलर है तो उसको हम उसका कंपैरिजन करेंगे, उसकी मदद से हमारे पास डेल्टा we आ सकता है। डेल्टा we इसकी थर्ड टर्म है, इसकी थर्ड टर्म कौन सी है, <coughs> जो जो ट्रायंगल ओ ए बी है उसकी थर्ड टर्म ए से बी है, जो कि कर्व है, और इसकी कोई एक साइड दोनों बराबर है वी, इसकी भी कोई एक साइड दोनों ओ ए या ओ बी वो भी बराबर है आर। अब यहाँ से डेल्टा वी आ सकता है अगर आप ए बी की वैल्यू पुट कर दें। अब ए बी कर्व है तो आप लिमिट लगा दें, take limit delta T approaches to zero. इससे क्या होगा कि ए बी जो कर्व होगा वो ए बी स्ट्रेट लाइन में कन्वर्ट हो जाएगा, जिसे हम एस कह देंगे। <clears throat> जब आप टाइम लिमिट लगाएंगे बी बहुत क्लोज आ जाएगा ए के, यानी ज़्यादा दूर नहीं जाएगी बॉडी, तो वो स्ट्रेट हो जाएगा, यानी ये जो कर्व है वो स्ट्रेट हो जाएगा ऑलमोस्ट, उसे हम एस का नाम दे देंगे। फिर यहाँ पुट कर दें delta V over V is equal to S over R. यहाँ से आप डेल्टा वी निकाल लें। डेल्टा वी जब आप निकालेंगे जो वी डिवाइड हो रहा है नीचे वो इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो डेल्टा वी किसके बराबर आ जाएगा, V into S over R. ये डेल्टा वी की वैल्यू आ गई, ये यहाँ पुट कीजिए, इसे बेशक आप वन कह दें। तो यूजिंग इन वन, वन के अंदर आप यूज़ करें तो A is equal to delta V over, sorry ये वाली थी, तो V into delta, delta V put करना, डेल्टा वी की जगह आप क्या पुट करो, V O S over R, और नीचे भी एक एस ऑलरेडी मौजूद है, एस एस से कैंसिल हो जाएगा, बाकी रह जाएगा वी स्क्वायर ओवर आर। तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन जो आया वो वी स्क्वायर ओवर आर आया। अब यहाँ पर इसकी डायरेक्शन की बात करनी है। देखें डायरेक्शन के लिए आपको थोड़ी थ्योरी लिखना पड़ेगी इसके अंदर, वो मैं बता देता हूँ कैसे करना है। देखिए आप मेंशन करेंगे कि जो हमने पी क्यू ड्रा किया वो बिल्कुल पैरेलल है वी वन के, जबकि वी वन परपेंडिकुलर है ओ ए के ऊपर, तो पी क्यू भी परपेंडिकुलर हुआ ओ ए के ऊपर। उसके बाद जब पी क्यू पी आर की बात करते हैं we to जो कि बिल्कुल पैरेलल है we to के, इस we to के, ये we to आगे ओ बी के ऊपर परपेंडिकुलर है क्योंकि टेंजेंट हमेशा रेडियस के ऊपर परपेंडिकुलर होता है, तो फिर we to भी परपेंडिकुलर हुआ ओ बी के ऊपर क्योंकि ये और ये आपस में पैरेलल है, ये इसके ऊपर परपेंडिकुलर तो ये भी इसके ऊपर परपेंडिकुलर होगा। तो अब तीसरी साइड रह गई डेल्टा वी, तो वो कहाँ आएगी, वो जो ए और बी की लाइन है उसको बाइसेक्ट करती हुई यहाँ पे आके फिट होगी, इधर सर्कल के सेंटर की तरफ। तो डेल्टा क्यू डेल्टा वी जो है वो बाइसेक्ट करेगी एंगल ए ओ बी को, और जो परपेंडिकुलर होगी ए बी के ऊपर, और सर्कल के सेंटर की तरफ होगी। तो ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की डायरेक्शन होगी जो कि हमेशा सर्कल के सेंटर की तरफ ही रहती है। अब आप सेकंड लॉ से जो है ना वो मेजर कर सकते हैं Centripetal Force. F is equal to M A होता है, F C is equal to M A C, तो आप एफ सी की वैल्यू कैलकुलेट कर लें यहाँ से, ए सी की वैल्यू पुट करने के बाद M V square over R आ जाएगा यहाँ पे। उसके बाद आपने एक चीज़ सीखी, V is equal to R omega, आप एंगुलर फॉर्म बना सकते हैं इसकी।
वी की जगह पुट कर दें तो देखें क्या बनेगा, M R square omega square over R, एक आर कैंसिल हो गया तो एम आर ओमेगा स्क्वायर, ये एंगुलर फॉर्म बन गई। इसकी भी बना सकते हैं सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की भी, तो यहाँ ऊपर R square omega square put करें, नीचे आर, तो एक आर कैंसिल हो जाएगा तो आर ओमेगा स्क्वायर बन जाएगा, तो ये भी इसकी एंगुलर फॉर्म बन गई। अब जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है वो हमेशा सर्कल के सेंटर की तरफ रहेगा और Centripetal Force भी सर्कल के सेंटर की तरफ रहती है, जो वेलोसिटी की डायरेक्शन को हर पॉइंट पे कॉन्टीन्यूसली चेंज करती है और उसके रिजल्ट में जो है ना वो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होता है और सर्कुलर मोशन पॉसिबल हो पाती है। तो ये टॉपिक था, लॉन्ग क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, डायग्राम भी मस्ट बनानी है क्योंकि डायग्राम की मदद से ही आपने दो ट्रायंगल जो हैं वो बनाई थी और उससे आपने डेल्टा वी की वैल्यू जो है फाइंड आउट की दोनों ट्रायंगल्स का कंपैरिजन करके, और फिर उसके बाद आपने Centripetal Force निकाली सेकंड लॉ की मदद से और उसकी डायरेक्शन भी डिफाइन कर दी। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तैयार कीजिएगा। अगर कोई बात ना समझ आए तो पूछ लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।